यति नरसिंहानंद सरस्वती ने मीडिया प्रेस कॉन्फ्रेंस करके पैगंबर मोहम्मद की शान में गुस्ताखी की है, जिससे करोड़ों मुस्लिम समाज के दिल को ठेस पहुंची है। इसके पहले भी यति नरसिंहानंद सरस्वती ने कई बार इस्लाम धर्म के खिलाफ बयान दिया है और वीडियो वायरल होते रहे हैं। इस मुद्दे पर इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग द्वारा जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर कार्रवाई करने की मांग की है। पिछले कुछ समय से जातिवादी ताकतों के एजेंट जात पात और धर्म के नाम पर मुख्य रूप से भारतीय मुसलमान और हिंदू भाइयों के बीच में नफरत फैलाकर अपना सियासी फायदा हासिल करने की लगातार कोशिश कर रहे हैं। भारत देश के अनेक राज्य में उनके ये नापाक हरकतों ने कुछ हद तक इनको इनके गंदे मकसद में कामयाबी बनाया है। देश की एकता, अखंडता, प्रेम, भाईचारा, राष्ट्रवाद, इन सभी सामाजिक कदरों को समाप्त करने के लिए स्वामी नरसिंह आनंद जैसे जहरीले लोग धर्म व जात पात का सहारा लेकर भारतीय नागरिकों के दरमियान खाना जंगी का माहौल पैदा करने की बहुत ज्यादा गंदी और नाकाबिल माफी हरकत कर रहे हैं।
आज हमारा इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग nagpur city का शिष्टमंडल यहाँ पे जिलाधिकारी ज्ञापन देने आया है। आज हमने जिला अधिकारी के मार्फत राष्ट्रपति को ज्ञापन देकर जो आतंकी नरसिंह आनंद है, जिसने हमारे हुजूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ एक दिल्ली के अंदर प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपत्तिजनक शब्द का इस्तेमाल कर कर उनको और पूरी मुस्लिम कौम को बदनाम किया है, उसके लिए हमने आज राष्ट्रपति को ज्ञापन देकर उस पर नरसिंह आनंद पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करने की मांग राष्ट्रपति से की है। और आज इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग उसके खिलाफ आंदोलन करने का आह्वान करती है। अगर हमारी मांग नहीं सुनी गई और नरसिंह आनंद पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई नहीं की गई तो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग पूरे हिंदुस्तान के अंदर उसके खिलाफ आंदोलन करेंगी और उसका कड़ा विरोध करती है।
दिल्ली शहर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में स्वामी नरसिंह आनंद ने खुलेआम बेहुदा बयान जारी करके भारतीय मुसलमानों की भावना को भड़काने और आहत करने का काम किया है।
मैं Zubair Khan, national vice president, Muslim Youth League. आज हमारा डेपुटेशन कलेक्टर ऑफिस में आया है और हमारी मांग राष्ट्रपति जी से है कि जो कि एक हमारे देश का गंगा जमुनी तहजीब है, उसमें एक स्वामी नरसिंहानंद नाम के एक व्यक्ति ने दिल्ली, जो दिल्ली देश की राजधानी है, उसमें एक बयान दे के एक पैगंबर मोहम्मद, जो पूरी दुनिया के लिए पीस का, शांति के दूत है, उनके खिलाफ आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया है। उसके ज़रिए उन्हें ना केवल मुसलमानों की और वो सभी लोगों की जो सेकुलरिज्म और डेमोक्रेसी को मानते हैं हिंदुस्तान में, उनकी भावनाओं को आहत किया है। तो हम माननीय राष्ट्रपति महोदय से ये कहना चाहते हैं कि इसके खिलाफ और जो भी कंटिन्यूसली जो हो रहा है उसके खिलाफ एक कानून तो पहले से बने हुए हैं, कुछ ऐसा कड़ा कानून बनाया जाए ताकि कोई भी धर्म, कोई भी जाति, कोई भी महापुरुष के खिलाफ कोई भी कुछ बोलता है तो उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और उसके अगेंस्ट ऐसा एक्ट लगाया जाए कि लोगों के सामने एक तारीख हो कि ये आदमी ने ये व्यक्ति के खिलाफ, ये इस महापुरुष के खिलाफ, इस धर्म के खिलाफ कुछ आपत्तिजनक कहा था, उसके खिलाफ ये कार्रवाई की गई।
इसलिए इंडियन मुस्लिम लीग द्वारा जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर कार्रवाई की मांग की गई है। इस समय जिलाधिकारी कार्यालय में शहर अध्यक्ष शमीम सादिक, महासचिव गुलाम नबी, उपाध्यक्ष नजीर फरहत, उपाध्यक्ष मोहसिन खान, उपाध्यक्ष इकबाल अहमद, हाजी असरार बब्बू, शेख सादिक, जिया पटेल, MSF प्रदेश अध्यक्ष नवाज शरीफ कुरैशी, युगलित उपाध्यक्ष जुबेर खान, इकबाल अंसारी मौजूद थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहट के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।